नमस्कार, Bharat Drashti में आपका स्वागत है। मैं हूँ श्याम किशोर। इस कार्यक्रम में हम बात करते हैं जीवन के अलग-अलग आयामों से जुड़े विषयों को लेकर भारत के चिंतन की। आज हम बात करने वाले हैं भारत की समाज दृष्टि की। समाज एक बड़ी अवधारणा है। जीवन के जितने आयाम हो सकते हैं सब इसमें समाहित हैं। भारत के महान मनीषियों ने समाज के महत्व, प्रभाव और विशाल फलक को काफी पहले समझ लिया था। इसकी योजना रचना भी कुछ ऐसी ही की गई थी कि लोग संसार में रहते हुए इसके प्रपंच से कम से कम प्रभावित हों, जीवन के उदात्त भावों को अधिक स्थान मिले और मनोमालिन्य को कम से कम जगह। वेदों को जीवन का आधार मानने वाला यह समाज यज्ञ हवन में रत रहा तो इसने ज्ञान विज्ञान की सारी उपलब्धियों को भी अपनी झोली में डाला। भारत के समाज की इस विवेचना के बीच यह जानना कम आश्चर्यजनक नहीं कि भारत के जिस गौरवशाली अतीत की बात हम करते हैं उसके निर्माण में उन समुदायों के प्रतिभाशाली लोगों ने अपना योगदान दिया जो बीती कुछ सदियों से तिरस्कार और उपेक्षा के पात्र बना दिए गए। आखिर कैसा था भारत का समाज, कैसी थी भारत की समाज दृष्टि? करेंगे इन सभी बातों पर चर्चा, लेकिन उससे पहले देखते हैं यह रिपोर्ट।
भारत का इतिहास हजारों वर्ष पुराना है। हमारी सांस्कृतिक विरासत अथाह है। देश के कोने-कोने में मनाए जाने वाले पर्व त्योहारों में हमारी प्राचीन संस्कृति की सुगंध समाहित है। समाज के स्वरूप को प्रतिबिंबित करने वाली परंपरा और संस्कृति में हम एक उदात्त भाव देख सकते हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः का उद्घोष करने वाला भारत का समाज हजारों वर्षों तक लोकहित में लगा रहा। एक तरफ इस देश ने वेदों को जीवन का आधार बनाया, यज्ञ हवन को अपनाया, तो दूसरी ओर ज्ञान विज्ञान की उपलब्धियों में भी पीछे नहीं रहा। शून्य की अवधारणा हो या खगोलीय खोज, इस देश ने हमेशा संसार को कुछ नया दिया। नई शोधों ने ये साबित किया है कि भारतीय सभ्यता की उम्र अब तक जितनी आंकी गई थी, ये सभ्यता उससे भी बहुत प्राचीन रही है। भारत के समाज का जो स्वरूप हम आज देख रहे हैं, वह हमेशा से ऐसा नहीं रहा। भारत की उस प्राचीन सभ्यता में ऊंच नीच, छुआछूत, अस्पृश्यता जैसी अवधारणा नहीं थी। कर्म महत्वपूर्ण था। कर्म से ही वर्ण का विभाजन होता था। स्त्रियों की स्थिति बेहद सशक्त थी। जातियां थीं, लेकिन जाति भेद नहीं था। जातियों के कारण एक दूसरे के प्रति भाव में अंतर नहीं था। उन जातियों के निर्धारण में भी स्त्रियों का ही योगदान हुआ करता था। बाद में बाहरी शक्तियों के देश पर आक्रमण और गुलामी के लंबे कालखंड ने देश की संस्कृति को प्रदूषित करने का कार्य किया।
पहले मुगलों ने, फिर अंग्रेज़ों ने यहाँ के सामाजिक ताने बाने को छिन्न भिन्न करने का कार्य किया। आज हम नए प्रतिमानों को तो स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन पुराने को भुला दिए। आज ज़रूरत है हम सबके आत्मावलोकन की। ज़रूरत है देश में सामाजिक स्तर पर, सांस्कृतिक स्तर पर एक नए जागरण की।
आज हमारे साथ समाज दृष्टि पर बात करने के लिए उपस्थित हैं डॉक्टर सूर्यकांत बाली जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप लंबे अरसे से भारत के गौरवशाली अतीत के बिखरे पन्नों को सहेजने और उसे एक सिलसिला देने का काम कर रहे हैं। मूल रूप से आप दिल्ली विश्वविद्यालय में संस्कृत के अध्यापक रहे, नवभारत टाइम्स और जी न्यूज़ के संपादक के रूप में भी काम किया। वेद, भारतीय समाज और राजनीति आपके शोध अध्ययन और लेखन का केंद्रीय विषय रहा है। तुम कब आओगे श्यावा और दीर्घतमा के रूप में आपने वैदिक कथा रूपों को उपन्यास शैली में प्रस्तुत किया है। कुछ दिनों पहले आई आपकी पुस्तक भारत को जानने की शर्तें और भारत गाथा चर्चा में रही है। भारत के इतिहास के क्रम को व्यवस्थित करने की बात हो या उसके तार्किक तार्किक विश्लेषण की, परंपराओं और प्रतीकों की पुनर्व्याख्या हो या फिर स्थापित किंतु असत्य धारणाओं के पुरजोर खंडन की, आपने एक तरह से आधुनिक व्यास का काम किया है। इस कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आपने भारतीय समाज को लेकर काफ़ी शोध अध्ययन किया है, इस पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं जानना चाहता हूं कि भारत का समाज जो बड़ा ही विविध और विशाल है, कह सकते हैं एक बूढ़े बरगद की तरह जिसकी जड़ें नीचे से भी आती हैं ऊपर से भी। भारत के समाज पर चर्चा करने से पहले यह आवश्यक है कि इसकी जड़ों की तलाश की जाए। कितना प्राचीन मानेंगे हम भारतीय समाज को, भारत के पूरे इतिहास को?
अब तो ये धारणा बनती चली जा रही है कि भारत का प्राचीनतम समय दस हज़ार साल से पहले जा सकता है। दस हज़ार साल पुरानी ये सभ्यता है, ये मान्यता अब स्थापित होती चली जा रही है। पहले ऐसा लोग मानते थे कि ये सभ्यता पाँच हज़ार साल, साल पुरानी है, किंतु अब चूँकि जब ये जब लोगों के मन में ये बात सामने बात सामने आ गई कि महाभारत का समय पाँच हज़ार साल पुराना है और उसके बाद उससे पहले के रामायण के समय को अब कई आधारों पर उससे एक हज़ार साल पहले का माना जाता है, अर्थात छः हज़ार साल पहले का माना जाता है। तो उससे ही पहले के विश्वामित्र इत्यादि ऋषियों ने जो वेद लिखे, फिर उससे पहले मनु हुए, ये सब देखते हुए माना जाता है कि भारत का इतिहास बहुत पुराना है, कम से कम नहीं तो आठ हज़ार साल पुराना है ही है। और अब तो आगे खोज ये चल रही है कि इससे पहले एक देवयुग था जो भारत में ही था, उस देवयुग के उत्तराधिकारी के रूप में मनु आए, फिर आगे ऋषि मुनि आए जिन्होंने वेद लिखे, फिर रामायण महाभारत, ये सिलसिला सारा देखें तो भारत की सभ्यता का प्राचीनतम समय अब दस हज़ार साल पूर्व माना जाता है। हम मान सकते हैं कि भारत की सभ्यता दस हज़ार साल पुरानी है।
भारत के गौरवशाली इतिहास की चर्चा हर किसी ने सुनी, पूरी दुनिया ने सुनी। इसका समाज कितना महान था, ये सभी बातें हम सभी लोगों ने कई बार सुनी होंगी। लेकिन उन बातों को पीछे छोड़ते हुए मैं सीधे एक प्रश्न पर आता हूँ। जितना ही विविध और विशाल अपना समाज रहा, उतना ही विरोधाभासों से भी अटा पड़ा है। ऊंच नीच है तो जाति भेद भी है, असमानता भी है, और इन सबसे ऊपर एक ऐसी चीज है जिसे लेकर हमें खुद पर हर बार सोचना पड़ता है, और वो है छुआछूत की बात। वह समाज के लिए एक बड़ा संकट बना हुआ है। प्रश्न यह है कि एक ऐसा समाज जो इतना उदात्त था, एक ऐसा समाज जो तत्व चिंतन करता था, उसका यह रूप कैसे हो गया?
जितना प्राचीन भारतीय साहित्य हमने पढ़ा है उसमें अस्पृश्यता नाम, अस्पृश्यता या छुआछूत नामक चीज़ कहीं हमें नज़र नहीं आई। उसको छूना है या नहीं छूना ये हमें कहीं मिला नहीं है। बहुत ढूँढने पर ये बात समझ में आती है कि मुस्लिम काल में जा कर के कुछ ऐसा हुआ। वो क्या हुआ ये ढूंढना पड़ेगा। कुछ ऐसा हुआ कि समाज का एक वर्ग अस्पृश्य बना दिया गया। ऐसा कैसे हो गया, ये एक खोजने वाला मामला है। किंतु इससे पहले किसी भारत के किसी भी ग्रंथ में, किसी पुस्तक में, किसी विचारधारा में, किसी सामाजिक परिस्थिति में हमें अस्पृश्यता, छुआछूत ये हमें कहीं नज़र नहीं आती। ये व्यक्ति अस्पृश्य है क्योंकि ये इस वर्ण का या इस जाति का है, ऐसा हमें कहीं देखने, पढ़ने, सुनने को नहीं मिला है। ये बहुत नई चीज़ है और बहुत ही ऐसी चीज़ है जिसका हमारे पूरे चिंतन से कोई तारतम्य या कोई मेल बैठता नहीं है।
लेकिन यह भी सच है कि वह स्थिति आज भी है, कम हुई है, लोग इसके प्रति जागरूक हो रहे हैं, लेकिन कालक्रम में इसी समाज ने वो रूप देखा।
हाँ देखा, किंतु अभी अभी देखा, अभी अभी देखा। जितनी खोज हमने अब तक कर, कर पाए हैं, ये मुस्लिम काल के आसपास का टाइम है जब ये अस्पृश्यता छुआछूत हमारे देश में आई है। और हमारे जो स्मृतियों का समय है वो उसी समय के आसपास का ही है। स्मृतियाँ कोई बहुत पुरानी नहीं है, स्मृतियाँ नहीं हैं। जिन जिन लोगों की स्मृति में वो स्मृतियाँ बनी हुई हैं वो मनुस्मृति, मनु पुराने हैं, किंतु मनुस्मृति नहीं है जो कि मनु की स्मृति में लिखा हुआ ग्रंथ है। याज्ञवल्क्य स्मृति के नाम से याज्ञवल्क्य पुराने हैं, किंतु याज्ञवल्क्य की स्मृति में लिखा ग्रंथ नया है। तो ये ग्रंथ बहुत नए हैं। ये ग्रंथ सब उस समय के हैं जब शायद छुआछूत शुरू हुई होगी या उसका कुछ असर पड़ चुका होगा। अन्यथा हमारे पूरे भारतीय इतिहास में, साहित्य में, चिंतन में, सामाजिक परिप्रेक्ष्य में भी कहीं हमको छुआछूत की नज़र नहीं आती। अगर छुआछूत होती तो वाल्मीकि वाल्मीकि नहीं होते, तो वेद व्यास वेद व्यास नहीं होते, सूत जिन्होंने अठारह पुराण की रचना की वो सूत नहीं होते, वो महर्षि सूत नहीं होते। ये सब वही वर्ग से लोग थे जिनको हम आज की भाषा में दलित कहते हैं, प्राचीन भाषा में शूद्र कहते हैं, और नवीनतम अवधारणा में उनको हम अस्पृश्य कहते हैं। ये लोग अस्पृश्य नहीं थे, तो ऋषि मुनि हैं सारे।
यह
वाल्मीकि का नाम कहीं पढ़े, जस्ट मिनट, वाल्मीकि का नाम कहीं पढ़े हैं आप तो वाल्मीकि का परिचय हमारे ग्रंथों में कहाँ कैसे आता है? वाल्मीकिर भगवान ऋषि।
कहीं लिखा नहीं कि वो कोई दलित थे या शूद्र थे या या अस्पृश्य थे, कुछ नहीं है ऐसा। वेद व्यास, उनका नाम तो कृष्ण है, कृष्ण द्वैपायन, किंतु उनका नाम पड़ गया वेद व्यास, जिन्होंने वेदों को विस्तार दिया, वेदों को उनका रूप प्रदान किया।
कृष्ण द्वैपायन व्यास।
जो उस रूप में वेद हमको मिलते हैं उस रूप में उनको हमारे हमारे सामने प्रस्तुत किया। तो वो अस्पृश्य थे, कहीं उसका वर्णन कहीं नहीं है। वो पूरे समाज में, पूरे राजकाज में, पूरी गतिविधि में शामिल है वो तो। तो अस्पृश्यता ये कहाँ शुरू हो गई, ये एक अजीब सी बात है, किंतु बहुत नई चीज़ है, मुस्लिम काल के आसपास की चीज़ है ये। इससे इससे पहले कोई समान समाज हमारे यहाँ अस्पृश्यता हमें कहीं मिलता नहीं है ऐसा
जो कुछ संकेत आपने किए मैं उससे थोड़ा विस्तार में आपसे सुनना चाहूँगा। यह सच है कि पिछले दस हज़ार वर्षों के इतिहास की बात करें तो इस इतिहास के निर्माण में, उस समाज के निर्माण में भारत के उन समुदाय के लोगों ने बड़ा योगदान दिया जिन्हें आज के संदर्भ में हम पिछड़ा और दलित कह रहे हैं। आपने कवि वाल्मीकि का नाम लिया, महाभारत की रचना करने वाले वेदव्यास का नाम लिया, या फिर ये कड़ी बहुत लंबी है, इतरे ब्राह्मण के रचयिता महर्षि ऐतरेय हैं, अक्षसूत के रचयिता रचयिता कवि एलुश है, और पिप्पलाद हैं, सत्यकाम जाबाल हैं, अगस्त हैं, तो ये कड़ी बहुत लंबी है।
कहीं। खुद अगस्त्य है, बहुत लंबी है।
इनको आज के संदर्भ में तो हम उस समय दलित और पिछड़ा कह रहे हैं, उस समय ये लोग कौन थे?
इस लोग इस समय ये लोग उस समय जैसे अन्य लोग थे, समाज के अन्य अंग थे, वैसे थे। वेद व्यास दलित हैं ऐसा कोई कोई स्वरूप, कहीं वर्णन, कहीं कोई छाया तक पूरे महाभारत में हमको नजर नहीं आती है। मतलब एक भ्रांति कैसे फैलती है, कर्ण, कर्ण सूत पुत्र हैं, कर्ण सूत पुत्र हैं।
सूत पुत्र कर्ण, हाँ,
सूत वो जाति है जो आज की भाषा में दलित मानी जाती है, प्राचीन भाषा में शूद्र मानी जाएगी, किंतु वही सूत्र 18 पुराणों के रचयिता हैं। आप हमारी भारतीय संस्कृति में से रामायण निकाल दीजिए, महाभारत निकाल दीजिए, पुराण निकाल दीजिए, बाकी क्या बचेगा?
बचेगा ही नहीं कुछ,
रामायण वाल्मीकि यानी कि शूद्र, दलित, वेदव्यास महाभारत यानी दलित शूद्र, ऐसे पुराणकार 18 पुराण के लिए रचयिता सूत शूद्र यानी दलित। ये नाम हमारे ऐसे बन चुके हैं, हम लगता कि ये बेचारे सब दलित ही थे, किंतु हमारे पूरे सामाजिक इतिहास में, पूरे चाल चलन में, पूरी गतिविधियों में, पूरी थिंकिंग में, पूरे व्यवहार में, पूरे अपने लेन देन में, वैचारिक आदान प्रदान में उनको इस जाति का होने के कारण उन्हें कुछ भुगतना पड़ा या उनको उपेक्षा मिली या उनका कुछ ऊंच नीच उस, उस बारे में हमारी राय बनी, ऐसा मुझे तो पूरे साहित्य में कहीं नज़र नहीं आया, कहीं नज़र नहीं आया।
ऐसा नहीं है।
ये बिल्कुल नई अवधारणाएं हैं। हाँ, अस्पृश्यता एक ऐसी अवधारणा अवश्य है जो मुस्लिम काल में शुरू हुई, उससे पहले नहीं थी। अस्पृश्यता मुझे कहीं नज़र नहीं आती, कहीं नज़र नहीं आती। अगर अस्पृश्य होते तो आप सोचिए, चाणक्य जैसा ब्राह्मण, जिसको हम बड़ा भारी ब्राह्मण मानते हैं, गुरु, <laughs> राजनीति का प्रणय, राजनीति अर्थशास्त्र का प्रणेता, उसका शिष्य कौन है? चंद्रगुप्त। दलित है वो, मुरा का पुत्र है, मौर्य है वो, शूद्र है वो, किंतु शूद्र राजा बन गया। और उसका उसका राजा गुरु कौन बना? चाणक्य। और दोनों के व्यवहार में, आपसी तालमेल में, आपसी लेन देन में, वैचारिक आदान प्रदान में कोई कोई अंतर नहीं कि एक क्षत्रिय है, एक शूद्र है, उसको क्षत्रिय होने के कारण उसको ये कहना है, कुछ नहीं है। ऑन दी अदर हैंड एक नाटक मुद्रा राक्षस, जो कि बड़ा प्रसिद्ध नाटक है विशाखदत्त का, जो जिसमें नायक हैं चाणक्य, उसमें चाणक्य के कारण वहाँ पर चंद्रगुप्त भी हैं। राजा बनाने के बाद खुद चाणक्य ने अपना राज्यकाल फिर छोड़ दिया, मंत्री पद छोड़ दिया, भाई तुम अब राज्य कराओ, अब मेरी तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। इस हद तक हम लोग थे, हमने अपने आप को कहाँ से कहाँ गिरा दिया, ये ये विषय है सोचने का। वास्तविकता ये है कि हमारे समाज में जाति के नाम पर ऊंच नीच मुझे पूरे साहित्य में कहीं नजर नहीं आता।
कहीं नहीं मिलता है। बड़ी अच्छी बात है, अगर आज को समझना हो तो आपको अपने अतीत को उस संदर्भ में समझना बड़ा आवश्यक होता हो, हो जाता है। चर्चा बड़ी अच्छी चल रही है, हमें लेना पड़ेगा एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक से वापस आएंगे तो समझने की कोशिश करेंगे कि जिस वर्ण व्यवस्था और जाति व्यवस्था का एक बड़ा ही सुंदर प्रारूप था, कोई जन्म से कुछ भी हो सकता है लेकिन कर्म से वो अपना वर्ण बदल सकता है, ऐसी भी व्यवस्था थी। आखिर उस व्यवस्था में विचलन कैसे आया, करेंगे इस पर चर्चा ब्रेक के बाद। आप बने रहिए Lok Sabha TV के साथ। नमस्कार, Bharat Drashti में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं भारत के समाज चिंतन की। आखिर हमारा समाज कैसा था, हम बात कर रहे थे जाति व्यवस्था की, वर्ण व्यवस्था की, वो विचलन कैसे हुआ। और हमारे साथ आज बातचीत के लिए उपस्थित हैं डॉक्टर सूर्यकांत बाली जी। डॉक्टर साहब, हम लोग चर्चा कर रहे थे कि वो समाज का जो स्वरूप आप बता रहे हैं उसमें विदुर भी हैं, वाल्मीकि भी हैं, वेदव्यास भी हैं। ये सारे लोग जिनको आज के संदर्भ में हम पिछड़ा और दलित कह रहे हैं, उस समय उनके साथ ऐसा कोई भेद नहीं था, बल्कि भारत के निर्माण में, विचारों के निर्माण में, वेदों के सूत्र देने में उनका बड़ा योगदान था। यह स्थिति वहां से यहां कैसे आ गई?
ये वास्तव में खोज का विषय है एक। इस पर कुछ मैं बात करूंगा आपसे, परंतु इस बारे इससे पहले एक रोचक या महत्वपूर्ण बात जाननी है हमारे लिए बहुत अच्छी ज़रूरी है हमारे लिए कि देश में जाति के निर्धारण में पुरुष का नहीं, स्त्री का योगदान है, पिता नहीं, माता का योगदान है। किस किस बालक की जाति क्या बनेगी इसका निर्धारण पिता से नहीं हो रहा, माता से हो रहा है। मैं आपको दो उदाहरण देता हूँ जो सबको मालूम है। तीन भाई हैं महाभारत के अंदर, धृतराष्ट्र, पांडु और विदुर। धृतराष्ट्र और पांडु तो क्षत्रिय हो गए, किंतु विदुर शूद्र मान लिए गए, जबकि तीनों के पिता वही हैं, वेदव्यास। इसलिए कि जो विदुर हैं और पांडु हैं, जो धृतराष्ट्र और पांडु हैं, उनकी माता क्षत्रियाणी है, जो विदुर की माता है दासी है, तो वो शूद्र मान लिए गए। जाति के निर्धारण में स्त्री का योगदान ये बताने का मैं प्रयास कर रहा हूँ, किंतु उसके परिणाम स्वरूप तीनों भाइयों को कहीं कोई कष्ट या ऊंच नीच का उनको कोई एहसास कभी हुआ हो, ऐसा कभी हुआ नहीं है। स्वयं वेदव्यास पराशर की संतान है, पराशर तो ब्राह्मण थे, किंतु उनको माना गया शूद्र, दलित माना गया, क्योंकि उनके, उनकी माँ कौन थी? सत्यवती। उसी वेदव्यास के पुत्र हैं शुक, जो खुद स्वयं तो पुत्र हैं एक दलित के, वेदव्यास के, किंतु शुक की माँ चूंकि घृताची है, एक अप्सरा है, एक ऊंचे कुल की है, इसलिए शुकदेव को दलित या शूद्र नहीं माना गया। मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि हमारे देश में स्त्री का स्थान इतना महत्वपूर्ण है कि उसका जाति का निर्धारण, अगर जाति उसको उसको हम जाति कहना चाहें तो वर्ण का निर्धारण करने में स्त्री की भूमिका निर्णायक है, पुरुष की भूमिका निर्णायक नहीं है।
आपने स्त्री का प्रश्न छेड़ा है, आपने अपनी पुस्तक में लिखा भी है कि किसी समाज के मूल्य क्या हैं, उसकी जीवन दृष्टि क्या है। इसे समझने के लिए यह देखना आवश्यक है कि वह समाज अपनी स्त्रियों के साथ कैसा व्यवहार करता है, उसे पूरा सम्मान देता है या नहीं। स्त्री विमर्श की बात करें और आज के संदर्भ में बात करें तो स्त्री विमर्श आज दो ध्रुवों पे डोलता है। एक तरफ तो हम कहते हैं कि यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, और दूसरे छोर पर हम कहते हैं कि जिमि स्वतंत्र हो ही बिगड़े ही नारी। और इन दो ध्रुवों के बीच कई और चरण हैं, आयाम हैं। आप इसे कैसे देखते हैं?
ये स्वाभाविक है, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते, ये वाक्य मनुस्मृति का है ये, और मनुस्मृति का समय वो है जब समाज में गिरावट अभी शुरू हुई थी, गिरावट नहीं आई थी पूरी। मुस्लिम काल से पहले का ग्रंथ है ये। उसके बाद जो गिरावट शुरू हुई समाज के अंदर, उसने उसमें मुस्लिम मुस्लिमों का योगदान, मुस्लिम शासकों का योगदान लगभग निर्णायक है। उस समाज में जहाँ पर सब पर्दे में है, सब बंद हैं, कहीं बाहर निकलना संभव नहीं है, ऐसे समाज में स्त्री का स्थान क्या रहेगा? पूरे समाज में स्त्री का स्थान जो गिरा है वो उसी युग की देन है जिस युग में जाति के नाम पर अस्पृश्यता आई, स्त्री के नाम पर उसको लुका कर छिपा करके कहीं बंद करके रखने की प्रवृत्ति पैदा हुई। ये उस युग की सारी देन है, हमको समझना पड़ेगा। अन्यथा स्त्री के प्रति दृष्टिकोण समाज में कभी गिरावट का नहीं रहा। माँ के प्रति दृष्टिकोण समाज में आज भी वही है जो राम या भीष्म के समय था, वही कभी दृष्टिकोण है। माँ के प्रति दृष्टिकोण नहीं बदला, स्त्री के प्रति दृष्टिकोण नहीं बदला, पत्नी के रूप में नहीं बदला, बहन के रूप में नहीं बदला। माता, बहन और स्त्री के रूप में दृष्टिकोण अगर वही का वही बना हुआ है, बल्कि और भी अधिक उदात्त और अच्छा हुआ है, परंतु स्त्री के ओवरऑल स्टेटस में अगर कुछ गिरावट आई है तो उस गिरावट को विदस्टैंड करने के लिए, उसको बदलने के लिए, उसको ठीक करने के लिए भी समाज बिल्कुल तत्पर है। ये भी हमारे समाज की देन है।
बहुत सही बात। मैं थोड़ा एक अलग प्रश्न की ओर जाता हूँ। आपने उस पर काफ़ी कुछ लिखा है, कहा है। आपने कहा है कि हमारे दस हज़ार साल पुराने इतिहास के जो मील के पत्थर थे, या तो हमने उन्हें भुला दिया या उन पर कोई दूसरे नाम हमने चस्पा कर दिए। कालिदास के ऊपर हमने शेक्सपियर लिख दिया, कथक के ऊपर रॉक लिख दिया, संस्कृत के ऊपर अंग्रेजी लिख दिया और अंततः भारत के ऊपर हमने इंडिया लिख दिया।
लिख दिया, बिल्कुल लिख दिया।
यह कितना बड़ा अपराध था, इसने इस समाज को कितना प्रभावित किया और उससे ज़्यादा गंभीर प्रश्न यह कि क्या यह अनायास हो गया?
ऐसा अनायास तो नहीं हुआ, अनायास नहीं हुआ। कोई समाज अपने आप अपने को अपनी परंपरा से तोड़ेगा नहीं, ऐसा कभी नहीं होता। कोई मजबूरी होती है या कोई परिस्थिति ऐसी बन जाती है कि वैसा करना पड़ जाता है। ये जो शेक्सपियर को, कालिदास का नाम काट के शेक्सपियर किया गया, स्पष्ट है कि अंग्रेजी शिक्षा का परिणाम है ये। जो जो पश्चिमी शिक्षा हुई देश के अंदर, पाश्चात्य शिक्षा के परिणाम स्वरूप अपने सभी महापुरुषों के नाम हम भुला दिए गए, हम भूल गए। हम लोग हमारे सारे सामने जो जो नए नए प्रतिमान हमारे हमने स्वीकार कर लिए, जो हमारे पुराने प्रतिमान थे हम उसको भूलते चले गए। उसी के परिणाम स्वरूप हमने बहुत कुछ गंवाया है, अपनी भाषाएँ गंवाई हैं हमने, और भाषाओं के परिणाम स्वरूप हमने परंपराएँ गंवाई हैं, अपनी परंपराएँ कमज़ोर की हैं अपनी। अब जैसे एक उदाहरण मैं दूँ आपको, बहुत बड़ा, बड़ा हैरान करने वाला उदाहरण होगा ये कि हमने भारत में संस्कृत पढ़ना लगभग बंद कर दिया है। स्कूलों में संस्कृत पढ़ाई जाती है, वो संस्कृत नाम पर सिर्फ एक भवती भवता भवंती पढ़ा देते हैं वो, तो हम हम वयम ऐसा पढ़ा देते हैं, बाकी संस्कृत हम नहीं पढ़ रहे हैं। अब आप कल्पना करिए कि संस्कृत इस देश में नहीं है। जो हर संस्कृत बनी हुई है उसमें ये कोई दिन बहुत दूर नहीं है। उस देश में संस्कृत, जिसे देश में संस्कृत नहीं है, तो उस देश को, उस वो देश अपने वेदों का क्या करेगा? पूरी ज्ञान विज्ञान क्या क्या करेगा? पूरा आयुर्विज्ञान, पूरा ज्योतिर्विज्ञान उसका क्या करेगा वो? ग्रंथ सारा संस्कृत में है, पढ़ने को मिलेंगे नहीं। ग्रंथ हैं किंतु हमारे लिए बिल्कुल एक अनपढ़ जैसे हम उसको ट्रीट करेंगे।
मैं एक छोटा और अंतिम प्रश्न उसका उत्तर चाहूँगा कि इन बातों का जो हमारे अतीत से जुड़ी है, हमारे गौरव से जुड़ी है, जो पूरी दुनिया भी शायद हमें उसी तरह से देखना चाहती है, आप इसका पुनर्जागरण क्या आगे देख पा रहे हैं?
पुनर्जागरण की धारणा से मैं सहमत नहीं हूँ। पुनर्जागरण अभी कभी नहीं हुआ करता, जो होता है जागरण ही होता है।
पुनरुत्थान, पुनर्निर्माण जिस देश का नहीं होता, निर्माण होता है देश का।
जागरण कह लें।
निर्माण किन लाइन्स पे होता है वो महत्वपूर्ण है। भारत का निर्माण हम जिस आधार पे कर रहे हैं उसमें अब एक चीज़ एकदम मिसिंग है, अगर उसको हमने नहीं समझा तो हम कहाँ से कहाँ पहुँचेंगे। हम, मैं उसकी कल्पना करके कई बार दहल उठता हूँ। धर्म हमारे बीच से गायब हो रहा है। हम धर्म पर बहस ही नहीं करते। धर्म के नाम पर हमने कुछ त्यौहार रजिस्टर कर लिए हैं, भाई ये त्यौहार मना लो धर्म हो गया, कुछ हवन हो गया धवन धर्म हो गया, कथा बाँच ली कथा सुन ली तो धर्म हो गया। धर्म इतना नहीं होता, धर्म तो बहुत बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ है। धर्मस्य धर्मस्य तत्व निहितम गुहायाम, जो धर्म का तत्व समझना हो तो गुफा में जाकर बैठो, ये जो कहा गया है, तो मतलब कि कुछ महत्वपूर्ण बात है। हम धर्म पर चर्चा नहीं कर रहे हैं, पूरा देश धर्म पर चर्चा नहीं कर रहा, धर्मनिरपेक्ष हम कैसे बने, चर्चा इस पर हो रही है। यानी कि देश को धर्म से कैसे अलग करना है, इसके लिए पूरी राजनीति लगी हुई है। धर्म से जोड़ना है, इसके लिए कोई प्रयास नहीं हो रहा, कोई कोई डिस्कशन नहीं हो रहा, कोई चर्चाएं नहीं हो रही हैं। जब हम अपने देश को, हम अपने धर्म को हम भूल जाएंगे, धर्म के तत्व को भूल जाएंगे, हम किस कैसा देश बनाएंगे, कैसा निर्माण करेंगे, हम उसको सोचें और फिर थोड़ा ध्यान दें कि हम क्या कर रहे हैं।
बहुत सही आप कह रहे हैं। यह देश जो कभी जिसका प्राण धर्म हुआ करता था, धर्म प्राण राष्ट्र था, धर्म परायण राष्ट्र था, जीवन के हर कार्य व्यवहार में हम धर्म को उचित स्थान देते थे, उसके अनुरूप जीवन जीते थे। आज वह देश धर्म प्राण राष्ट्र से धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र हो गया है। यह गंभीर चर्चा का विषय है, लेकिन जिस पर किसी का ध्यान नहीं जाता। भारत को जागरण, भारत का जागरण होना है और वो अवश्य होगा। जिस जाति व्यवस्था और छुआछूत की बात हम करते हैं, उसका इतिहास में, प्राचीन भारत के इतिहास में के स्थान नहीं था, बल्कि उस समुदाय के लोगों ने, जिन्हें हम आज के संदर्भ में दलित और पिछड़े कह रहे हैं, दरअसल उन्होंने भारत के निर्माण में अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है। तो इस चर्चा के साथ हम भारत दृष्टि के इस कड़ी को यहीं विराम देते हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद भारत के समाज से जुड़े इन अलग-अलग आयामों को सभी के सामने रखने के लिए, और सभी दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम को देखने के लिए। नमस्कार, आप बने रहिए Lok Sabha T.V के साथ।